हलो फ्रेंट्स वेल्कम बेक तो और यूट्यूब चैनल आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा विड आईक्यू के बारे में जानते हैं या जो लोग नहीं जानते हैं उन लोगों के लिए मैं बता देना चाहता हूं कि विड आईक्यू जो है वो यूट्यूब का कि ऐसा टूल है जहां पर आप आपके चैनल को है वीडियो को एजीली अप्तिमाज़स कर सकते हैं तो दोस्तों ये सी को कहते हैं यूट्यूब का secrets ... यूट्यूब का एस यूट्यू ق , पैशूल नहीं ादी F expectation पैश् это डूवielen आज हम discuss करेंगे विड आईक्यू के क्या क्या features हैं जिसके अलावा साथ ही साथ में में आपको सिखाऊँगा कि इसका practical example कैसे करते हैं वो next video में होगा बट next video की तैयारी कैसे कि जाएगी वो हमारे इस first video में होगी तोनों video लगाता रहा है back-to-back video आपको मिलेंगे और दोनों video क को आप देखें अगर आप फ्राइश रहें तो दोनुव विडियो को जहूर देखें अगर आप समझदार है और व्यूटिए आपका यूट्यब शेनल चल रहा है तो आप पहला वीडियो इसकी बिकर सकते दूसरा वीडियो आप देखी में आप सबी लोगों को थेंक यू कह सारी है देखिए एक गंट पहले यह मुझे मेल आया है तो मेरा टॉपिक भी ऐसा है कि यूटिब को कैसे ग्रोग करें उसके उपर बनाने जा रहा था और यह मेल भी मुझे मिल गया तो आप सब लोगों का दिल से धन्वाद थैंक यू आप लोगों का प्यार है जो अमारे च शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब पर लीजिए दोस्तों हम शुरू करते है हमारा वीडियो की विड आईक्यू में क्या क्या फिचर्स है तो हमारे लेफ्ट साइड में आप देख रहे हैं यह फिचर का स्कोर इसकोर दिखाता है इसकोर कार्ट कीवर्ड टूल अब यह तो इसके फूचर्स है बट इन्होंने सारे फूचर्स देख लीजिए अभी हम देख लेते हैं इसके प्राइस क्या क्या है यह फ्री में भी प्रोवाइड करता है जो बेसिक प्राइस है वह आपका फ्री है आपको कुछ पे नहीं करना है और शो प्रीमियम एकाउंट से उसके लिए आपको चार्ज पी करना रहेगा नाइन डॉलर एप्रोक्सिमेट इनका देखा था ठीके 7.50 से स्टार्टिंग है पर मंत का प्राइस और 39 मंतली और 415 मंतली यह एजेंसी के लिए रहता है और आप सिंगल यूजर्स हैं अग्ड़िव इस्टूडियो है और यहां पर जैसे ही आप इसको इंस्ट्ल करते हैं तो आपको क्रॉम एक्सेंशन से इंस्ट्ल करना रहेगा या फिर इनकी साइट पर भी आ जाई है यहां पर इन्होंने एक्सेंशन दिया है लिए उस अब करेंगे तो आपको इंस्ट्ल कर रहे गार जैसे अब खीलिक करेंगे तो यह आउतोमेटिकलि फ्रॉ lug के इसे डोप यहांसे आप कर लिजिए यहां पर remove from chrome दिखा रहा है क्योंकि मेरा already install है आपका नहीं रहेगा तो आपको install करने हो लेगा तो दोस्तों यह install हो जाता है यहां पर और यहां पर install होने के बाद टॉप पर आपको यह दिखाएगा आप बहुत बड़ी टेक्निकल पर्टसन है तभी कर पाईगे आप बेसिक यूजर से तभी वह आप इसको step by step next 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 करते जाएगा अभी देखिए इसके कुछ फ्यूचर जो है वह एक competitors का futures है तो competitor में आप यहां पर किसी भी competitor का आप चैनल का टाइप करिए मैं आपको यह features दिखा देता हूं मैंने यहां पर already दो लोगों का competitor डाला हुआ है तो इसमें जो आता है टेक्नो वेदान करके यह काफी अच्छे इंसान है इनका मैंने वीडि 30 days, 6 days, 2 days तो जो भी वीडियो डालते हैं और उसका क्या trend चल ला है कितना वीव हो है वो हुझे यहां पर ऐजे indication मिल जाता है तो दूसरे यह कंकुर अगरवाल करके यह भी मैंने ट्राइल किया था बट यह कोई वीडियो नहीं डाल देते हैं इनको निकाल देते हैं इनका क कर सकते हैं तो point number one हो गया दूसरा हो गया trend alert अभी यह trend alert जो है वो paid version के लिए काम करता है free version में trend alert काम नहीं करता है तो इस चैनल इस topic को भी हम skip कर देते हैं और मैं suggest करूंगा कि आप free version ही use करिए paid version में अभी जाने की कोई जहुरत नहीं है इन feature आपको लगता है तो आप paid version मे जा सकते हैं that is your choice अच्छा most view channel में क्या है कि video कौन सा video सबसे जादा view हुआ है तो इसको भी edit करने का option आता है कि आप किस category में देखना जाते हैं कौन सी country का देखना जाते हैं बस सारी custom tools हैं बट यह version भी जो customization है वो भी upgrade version में available है बट यह वो video है जो सबसे जादा देखे गए ह हैं तो उसका भी यह एक most view video का competition देता है तो इसके अलावा हम बात करेंगे channel audit सबसे जादा important future है channel audit का अगर आपका YouTube channel है तो दोस्तों ध्यान से देखिए इस topic को कि channel audit में क्या होता है आपके पास जितने भी YouTube के वीडियो रहेंगे उस सबका channel का audit करके दिखाएगा channel audit भी जो है वो upgrade version में देता है बट हमें कुछ जलक जो है वो दिखा जाता है हमारे channel की कि हमारे channel में क्या कमिया है और कहां पर सुधार करना है और यह time frame जो है वो भी fix है क्योंकि यह free version में 30 days क लिए आपको paid version में जाना रहेगा तो एक जलक मैं आपको इसको छोटा सा overview दिखा देता हूं कि यह क्या है सो सबसे ज्यादा वीडियो कौन से आपके अच्छे टॉप पर चलना है वी पर आवर्स engagement rate किसका सबसे ज्यादा है कौन से वीडियो का और वीडियो सबसे ज्यादा समरी दिखा देता है कि आपके वीडियो कौन से अच्छे कौन से नहीं किस टॉपिक के अच्छे को इस पर ज्यादा engagement हो रहा है ताकि आप at least 3 वीडियो दिखा रहा है तो 3 वीडियो से ही समझ चाहें उसके आगे आपको दिखाएगा एक total watch time कितना हुआ है सबसे ज्यादा क कौन से वीडियो सबसे जादा आ रहा है और कौन से कीवर्ट से तो यह basic information यह तो आपको यहाँ पर दिखा देता है कि आपकी चैनल का status क्या है आपका चैनल किस तरह से वर्क कर रहा है और नीचे आते जाएंगे तो आपको average metric भी दिखाता है कि आपके title का average length कितना है तो यह यहां पर देखिए आपको 60 यहां पर दिखा रहा है title का length दिखा रहा है और description का length दिखा रहा है टेक का length दिखा रहा है playlist कितना है आपका वीडियो पर playlist में add हो रहा है या नहीं और actionable SEO इसको total channel का आपका कितना है वो सब यहां पर आपको दिखा देता है यह feature जो है YouTube के analytics में नहीं रहते सारे features नहीं रहते तो यहां पर मेरे nine essay video है जिन पर add to cards नहीं लगा है और end screen नहीं लगा है आट ऐसे वीडियो है और इस तरह से यह हमें channel का एक overview summary दिखा देता है यहां पर कुछ keywords वगेरा भी है subscriber gain किस तरह से हुए तो मुटा मुटा यह यहां पर दिखा देता है किस तरह से आपका engagement आपके चैनल का आपके users के साथ हो रहा है तो यह बहुत अच्छा features मुझे लगा और उसके साथ साथ में आपका channel audit के साथ में सबसे अच्छा feature जो है वो keyword inspector है सो दोस्तों मैं जिस topic पर यह अभी का video यह record कर रहा हूं उसका topic के मैंने keywords निकाले हुए है how to add more view on youtube यह keywords है यह keywords मुझे कैसे पता चला यह vid IQ के थ्रू ही पता चला कि यह keywords पर कितना competition है और कितना यहां पर traffic volume है सो दोस्तों इस keyword का सबसे बड़ा helpful यही बात है कि यह हमें keywords का analyze करके बता देता है देखो दोस्तों यहां पर मैंने यह keywords analyze किया हुआ है how to get more views on youtube इसका जो volume है search volume है 4,30,000 से उपर है 500 plus है और इसको competition category आता है medium में और इससे related जो keywords है how to get more view on youtube fast same है just इसमें fast लगा है बट इसका search volume है वो थोड़ा लो है medium इसका competition है और दूसरा keywords related keyword है how to get more view on youtube 2020 so इसका भी जो search volume है वो 29,300 something और जो competition है वो एकदम लो है आप देख रहे हैं होगे competition कितना low है यहाँ पर medium है यहाँ पर medium है यहाँ पर low है और यह जो last वाला है इसमें भी medium है इसमें भी दिया हुआ है how to get view on youtube so यह इसका 2,21,000 search volume है यहाँ से हमें पतर चलता है कि इस keyword को हम अब target करेंगे हमारे वीडियो पर और जो आप present video देख रहे हैं उसका title भी यही रहेगा how to get more view on youtube और इसी को हम target कर रहे हैं यह किसकी मदद से हुआ है यह हुआ है विडियो बनाया है वीडियो में भी थोड़ा बड़ा रहेगा लेकिन आप देखते रहे हैं ध्यान से देखिए कि यहाँ पर यह keyword inspector का काम जो है वो किस तरह से काम करता है तो दोस्तों इसके अलावा मैंने और भी वीडियो और भी keywords निकाले हुए है get more views YouTube पर ट्यूबड़ी जो है वो इसको मैंने ऐसे tag में यूज़ करना है तो यहाँ पर इसके उपर भी बहुत search volume है विट्क्यू विजन फॉर यूट्यूब अगर आप यह keywords भी लेते हैं तो इस keyword का भी मैं आपको search volume देखा देता हूं देखिए जो विट्क्यू विजन फॉर यूट्यूब इसका 12,000 है और यह बहुत ही low competition keyword है मतलब इस पर हम target करेंगे तो बहुत easily rank करा सकते हैं हमारे वीडियो को वीडियो का भी SEO होता है दोस्तों अभी जो मेरा next topic आने वाला है next video इसी को लेकर कि इस particular video को हम कैसे utilize करेंगे हमारे YouTube के अंदर उसके उपर पूरा video बनने वाला है तो दोस्तों हमारे वीडियो के साथ ल और उसके positive points, negative points, so मैंने negative points तो अभी तक नहीं बताया है कोई भी आपको, so यह हमरारे keywords निकल कर आ गए हैं, जो हमने video के उपर video बनाया है, इसके उपर अभी जो हमारा next video रहेगा, वो क्या रहेगा, वो भी मैं आपको बता देता हूँ, उससे पहले यह achievement option है, यह भी इसका एक future दिखा देते हैं, achievements में क्या-क्या है, मेरे 1000 subscriber कभ अचीव हुए, और next 1500 कभी तक अचीव होंगे, वो एक estimate दिखा देता है, यह total view दिखा देता है, upload कितने 100 video अपलोड हो चुके हैं, वो दिखा देता है, वन के likes मिल चुके हैं, कभी मिले, so यह एक achievement जो है, जो आपके channel अचीव किया है, वो दिखा देता है, so इसको आप देख लीजिए, आप देखेंगे, तो आपके channel का पूरा analytics आपको deeply देखने को मिलेगा, काफी अच्छा है, interesting है, और इसके अलावा एक और चीज में आपको दिखा देता हूँ, VidQ Academy, ठीके यह features तो यहाँ पे complete हो गए, किस practically example करके देखेंगे कि VidIQ किस तदा से implement करेंगे वीडियो के अंदार, so thank you for watching, our video, have a nice day, God bless you, goodbye, और काई लोग वीडियो को लाएक और शेर करना ना भूले,